भजन सहिता अध्याय चहत्तर परमिश्वर यहुदा में जाना गया है। उसका नाम इसरायल में महान हुआ है। और उसका मंडप शालेम में और उसका धाम सीयोन में है। वहां उसने चमचमाते तीरों को और ढाल और तलवार को तोड़ कर निदान लढ़ाई ही को तोड़ ड हान है। दुढ़ मन वाले लूट गए और भारी नीद में पड़े है। और शूर वीरों में से किसी का हाथ न चला। हे याकुप के परमिश्वर तेरी घुड़की से रथो समेद घुड़े भारी नीद में पड़े है। केबल तु ही भायययोग्य है। और जब तु परमिश्वर नय करने को और पुत्वी के सब नम्र लोगों का उद्धार करने को उठा। निश्चर मनुश्र की जलजलाहट तेरी स्तूति का कारण हो जाएगी। और जो जलजलाहट रह जाए उसको तू रोकेगा। अपने परमिश्वर यहवा की मननत मानो और पूरी भी करो। वहाँ जो भैकी योग्य है वहाँ उसके आसपास के सब रहने वाले उसके लिए भेट ले आए। वहाँ तो प्रधारों का अभिमान मिटा देगा। वहाँ पुत्वी के राजाओं को भैय योग्य जान पड़ता है।